आज हम बनाएंगे सॉफ्ट एंड स्पंजी Rasmalai. घर पे बनाए इसे। सबसे पहले लेंगे एक लीटर गाय का दूध, उसे लगातार चलाते हुए पहला बॉईल आने देंगे। पहला बॉईल आ जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून विनेगर। जब दूध फट जाए फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फिर इसे छान लेंगे सूती कपड़े में। अच्छे से एक दो बार धो ले। फिर इसमें से एक एक बूंद पानी निकाल लेना है। अब एक पैन में लेंगे एक लीटर दूध, उसमें एक चौथाई कप चीनी, थोड़ा सा इलायची पाउडर, केसर वाला दूध, थोड़े से ड्राई फ्रूट, बादाम और पिस्ता गाढ़ा कर लेंगे। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब ये छीना हम निकाल लेंगे, इसे मलना है। फिर एक टेबलस्पून इसमें मैदा डालेंगे। अच्छे से एक डो रेडी करेंगे। छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे कुछ इस तरीके की। अब एक कढ़ाई में लेंगे एक कप चीनी, चार कप पानी, उसमें डाल देंगे सारी टिक्कियाँ। इसे 20 मिनट तक पकाएंगे। फिर इसमें डाल देंगे मलाई। बढ़िया Rasmalai बनके।